ख़वर गाजिपूर जीले के भावर कोल थाना अंतरगत ग्राम सेर्पूर कला से हैं जहां गाजिपूर पुलिस द्वारा चलाए जा रहा हैं अप्राध एवं अप्राधियों के विरुद्ध अभ्यान के तहत प्रभारी निरिक्षक विवेचक थाना भावरकोल जनपद गाजीपूर द्वारा प्रेशीत आख्याव पर पुलस अधिशक गाजीपूर द्वारा की गई संस्कृति के आधार पर जीला धिकारी 1986 के तहत अंगद राय और्फ जुलन राय पोत्रेश शर्वदेव राय निवासी ग्राम सेरपूर कलाथाना भावरकोल जनपद गाजीपूर की 7,17,4,460 रुपए की अचल बैमानी संपत्ती की जब्तिकरन की कारवाय की मांग की गई आपको बता दे की अंगद राय और्फ जुलन राय के द्वारह की गिरोव बनाकर लोग ववस्था को अस्तवियस्त करने अपने तथा अपने गैंग के सदस्यों के लिए आर्थिक भौतिक वा अन्यलाभ प्राप्त करनी के उद्देश से अप्राधिक कार्य तथा समाज व पचास वर्गे मीटर जमीन क्रे करके और दनिर्मित भवन का निर्मान कराया गया अंगद राय उर्फ जुलन राय द्वारह वर्स 2010 में अपने पैत्रिक आबादी के भूमी पर भवन का निर्मान कराया गया अंगद राय उर्फ जुलन राय पुत्र शुर्यव देव राय क उपर थाना भावर कोल गैंक्स्टर एक्ट, SC-ST एक्ट के साथ जन्पत के कई थानों में लगभग 22 मुकदमे दर्ज हैं और इस समय यहां पर भी यह जन्पद गाजीपुर से 50,000 का इनामी था और इस पर गैंडेस्टर एक्ट के मुकदमे पंजी करत थे उसी में इसकी संपत्तियों की च्छानबीन की गई है तो आज इसकी दो बहुती वेल्वेबिल संपत्ति चोटेक के अंतरकर जप्तिकरन उसक जिलादिकारी गाजीपुर के आदेश से किया गया है जिसकी मार्केट वैल्यू लगभग सवासात करोड के करीब है और इसकी अन्य संपत्तियों का भी लिवरा निकाला जा रहा है तता इसके गैंग में और भी जो लोग थे उनका भी चिन्नी करण करके उनके द्वारा भी जो अवैद और अपने कूकृत्तों से जो संपत्ति बनाई गई है उसका वी चिन्नी करण कराया जा रहा है सिंग रही और अधिक प्रभावी कारवाई मुक्तार इंसारी के सहयोगियों पर तदा अंगद राय के जो और सहयोगी थे उसके गैंग में उनके उरुद की जाएगी